दोस्तों नमस्कार, मैं हूँ आर्किटेक्ट अशोक गोयल। बात थोड़ी शायद लंबी हो जाए तो अगर आप में पेशेंस नहीं है तो वीडियो देखना बंद कर दें। बहरहाल मुझे तो अपनी बात कहनी ही है, आप सुने अगर आपके पास समय है तो। सरकार ने नई शिक्षा नीति घोषित की और सभी स्टेक होल्डर्स को इसका प्रारूप भेज दिया गया, क्योंकि इस शिक्षा नीति में सभी का ख्याल रखना है तो अब वास्तुकला यानी आर्किटेक्चर की आवश्यकताएँ भिन्न होगी, मेडिसिन की भिन्न होंगी, तकनीकी कोर्सेज इंजीनियरिंग की भिन्न होंगी, बेसिक साइंस की अलग होंगी, ह्यूमैनिटीज़ की, कॉमर्स की अलग अलग होंगी। तो सभी स्टेक होल्डर्स को ये भेज दी गई जानकारी और उनसे आग्रह किया गया कि वो अपना विजन डॉक्यूमेंट तैयार करें ताकि उसको कार्यान्वित किया जा सके। नई शिक्षा नीति में सबसे अहम बात यह थी कि एक तो सभी प्रकार की शिक्षा मातृभाषाओं में हो, ताकि वे छात्र जो अंग्रेजी भली भांति नहीं समझ पाते लेकिन अपनी मातृभाषा समझते हैं लेकिन मेधावी हैं, तो वो मुख्य धारा में आने से छूट ना जाए। दूसरी बात ये इसके अंदर परिकल्पना थी कि शिक्षा बोझ ना लगे और ऐसा ना हो कि किसी ने 3 साल का कोई डिग्री कोर्स कर रहा है और 2 साल के बाद छोड़ के चला गया तो 2 साल के बाद उसको सारी पढ़ाई लिखाई उसकी व्यर्थ चली जाए, उसको किसी प्रकार के प्रमाण पत्र हम दे दें ताकि उस प्रमाण पत्र के आधार पर वो अपना जीवन यापन कर सके, रोजगार उसको मिल सके। मुख्यतः ये दो अहम बिंदु थे नई शिक्षा नीति में कि समाज की मुख्य धारा से सभी लोग जुड़ पाएं, भाषा की विसंगतियां उसको मार्ग में अवरोध ना पैदा करें। दूसरा, अधूरी पढ़ाई छूटने पर उसकी अब तक की प्राप्त की गई शिक्षा व्यर्थ ना चली जाए, उसे किसी प्रकार के हम प्रमाण पत्र दे दें ताकि वो किसी प्रकार का अपना करियर ऑप्शन चुन सके, किसी प्रकार से अपने रोजगार की व्यवस्था कर सके। अब हमारे आर्किटेक्चर को लेकर काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर ने भी अपना विजन डॉक्यूमेंट तैयार किया। 2 दर्जन से ज़्यादा पन्नों का विजन डॉक्यूमेंट था, सब जगह आर्किटेक्चर कॉलेज में भेजा गया, सोशल मीडिया पे भी इसको डाल दिया गया। इस पे टिप्पणियाँ इनवाइट करने के लिए। अब हाल ही में एमएनआईटी जयपुर में इस बारे में विस्तार से चर्चा हुई और उसमें बताया गया कि दस सेमेस्टर का स्नातक कोर्स रहेगा, पाँच वर्षीय स्नातक कोर्स, जिसमें 50 percent course 26 percent building science and applied engineering 14 percent elective courses and 10 percent professional and skill enhancement courses पढ़ाए जाएँगे। छात्र रचनात्मक बने इस हेतु अधिकतम इलेक्टिव कोर्स की चॉइस देने पर बल दिया गया है। इसी के साथ छात्रों को व्यवहारिक ज्ञान देने के लिए प्रैक्टिसिंग आर्किटेक्ट की विजिटिंग फैकल्टी के रूप में जोड़ने का सुझाव दिया गया। यानी जो लोग प्रैक्टिस में हैं वो लोग कॉलेजों में जाके पढ़ाएँ। छात्रों को बीच में पढ़ाई छोड़ने पर 111 घंटे की पढ़ाई एवं 92 क्रेडिट्स, बानवे क्रेडिट्स पर डिप्लोमा, एक सौ छियानवे घंटे की पढ़ाई व 175 क्रेडिट्स पर बीएससी एवं दो घंटे की पढ़ाई व 222 क्रेडिट पर बी आर्च की डिग्री दी जाएगी। इसमें बी आर्च ऑनर्स की भी कुछ बात कही गई कि इतने क्रेडिट पे बी आर्च ऑनर्स की डिग्री दी जाएगी। अब ये जो डिप्लोमा की डिग्री सर्टिफिकेट और बीएससी की डिग्री दी जाएगी, ये स्पष्ट नहीं है कि ये रोजगार देने में ये डिप्लोमा और डिग्री कहाँ तक सक्षम होंगे। मैं उदाहरण देता हूँ आपको। अगर किसी व्यक्ति ने डिप्लोमा सिविल कर लिया दसवीं के बाद, दसवीं के बाद डिप्लोमा सिविल कर सकते हैं आप, तो डिप्लोमा सिविल के बाद बहुत सारे म्यूनसिपल कमेटीज, डेवलपमेंट अथॉरिटीज आपको बिल्डिंग प्लान सबमिट करने के लिए रजिस्ट्रेशन कर लेती हैं और आप एक निश्चित साइज का एरिया का बिल्डिंग प्लान आप सबमिट कर सकते हो। कुछ जगह 200 स्क्वायर मीटर है, कुछ जगह 500 स्क्वायर मीटर है। यानी दसवीं तक की पढ़ाई, उसके बाद तीन साल का डिप्लोमा और उसके बाद आप अपना ऑफिस खोल सकते हो, आप भवन निर्माण के क्षेत्र में काम कर सकते हैं। सभी नगर पालिकाएँ, डेवलपमेंट अथॉरिटीज, म्यूनसिपल कमेटीज आपको बिल्डिंग प्लान सबमिट करने का, उसको सैंक्शन कराने का, उसको एनओसी सबमिट करने का, उसके निर्माण का सुपरविजन करने का अधिकार दे देती हैं। अब बारहवीं के बाद आर्किटेक्चर एंट्रेंस एग्जाम होता है, जो NATA या जेई पेपर टू के माध्यम से होता है। उसके बाद ये जो बच्चे पढ़ाई अधूरी छोड़ देंगे, तीन साल के बाद वो डिप्लोमा उनको दे दिया जाएगा। तीन साल, दो साल के बाद डिप्लोमा और तीन साल के बाद उनको बीएससी की डिग्री दे दी जाएगी। तो ये जो बीएससी की डिग्री है, इसको कहाँ से मान्यता मिलेगी? जिस भी यूनिवर्सिटी से वो संबंध कोर्स है वो तो बीएससी की डिग्री प्रदान कर देगी, क्योंकि डिग्री प्रदान करने का काम यूनिवर्सिटी का है, कॉलेज का नहीं। तो वो विश्वविद्यालय उसको डिग्री प्रदान कर देगा बीएससी की और डिप्लोमा प्रदान कर देगा कुछ अमाउंट ऑफ क्रेडिट और कुछ अमाउंट ऑफ घंटे की पढ़ाई के बाद। लेकिन क्या ये डिप्लोमा डिप्लोमा सिविल के बराबर होगा? क्या ये बीएससी की डिग्री उस डिग्री के बराबर होगी जो बीटेक की डिग्री सिविल में लोग कर लेते हैं। ऐसा तो है नहीं। तो इस प्रकार की जो नए डिप्लोमा और बीएससी की डिग्री आप बांट दोगे तो उन छात्रों का भविष्य क्या होगा, इस बारे में कहीं कोई चर्चा नहीं की जाती। और विजन डॉक्यूमेंट जो NEP का है, नई शिक्षा नीति का है, उसमें जो महत्वपूर्ण मुद्दा था वो था भाषा का, कि मातृभाषा में लोगों को पढ़ाई कराई जाए। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद यानी AICTE इस क्षेत्र में बहुत अच्छा काम कर रही है। उन्होंने जगह जगह इंजीनियरिंग कॉलेज में हिंदी और मातृभाषाओं में पढ़ाई के लिए कार्यक्रम शुरू कर दिए हैं। हिंदी और मातृभाषाओं में, रीजनल लैंग्वेजेस में पुस्तकें छापने के लिए उनके प्रयास चल रहे हैं। पुस्तकें प्रकाशित करने वालों को पुरस्कार दे रहे हैं, पुस्तकें प्रकाशित करने वालों को, लिखने वालों को वो आर्थिक सहयोग दे रहे हैं। लेकिन आर्किटेक्चर में आप देखिए बड़ी विचित्र बात है कि जेई पेपर टू तो हिंदी और भारतीय भाषा में होता है, लेकिन आर्किटेक्चर एंट्रेंस का या आर्किटेक्चर एप्टीट्यूड का जो सबसे बड़ा इम्तिहान है NATA, जिसको काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर कंडक्ट करती है, वो मात्र अंग्रेजी में होता है। तो किसी प्रकार से नई शिक्षा नीति के तहत काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर के विद्वान ना सोचने को तैयार है ना काम करने को तैयार है। अब इस मामले पे हम और आप ना सोचें तो कौन सोचेगा। बहुत सारे सीनियर आर्किटेक्ट्स को ऐसा लगता है कि अशोक जी आप हर मामले पे अपनी टिप्पणी करते हैं। मैं तो निवेदन कर रहा हूं सबसे कि आप भी टिप्पणी कीजिए, जो प्रश्न मैं उठा रहा हूं उनके उत्तर तो दीजिए। इस बीएससी की डिग्री का डिग्री पाने वाले क्या करेंगे, इस डिप्लोमा का डिप्लोमा पाने वाले क्या करेंगे? न्यू एजुकेशन पॉलिसी में जो मातृभाषाओं और में तकनीकी शिक्षा की पढ़ाई की बात की गई है, उसका संज्ञान काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर क्यों नहीं ले रहा? काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर मातृभाषाओं में और हिंदी भाषा में पढ़ाई की व्यवस्था क्यों नहीं कर रहा? Council of architecture architecture entrance का सबसे बड़ा इम्तिहान NATA हिंदी और मातृभाषाओं में क्यों नहीं कंडक्ट कर रहा? अब नीट का इम्तिहान जो मेडिकल एंट्रेंस इम्तिहान है, जो सभी प्रकार के मेडिकल कोर्सेज में एडमिशन के लिए लिया जाता है, इस साल सात मई को होना निश्चित हुआ है, वो अंग्रेजी के साथ साथ हिंदी और मातृभाषाओं में भी होता है। मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम हिंदी और मातृभाषा में होता है, इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम हिंदी और मातृभाषाओं में होता है अंग्रेजी के साथ साथ, लेकिन आर्किटेक्चर का एंट्रेंस एग्जाम, इसको भले ही एप्टीट्यूड टेस्ट कहते हैं NATA, यह सिर्फ अंग्रेजी में होता है।
अब लोग कहते हैं, अशोक जी, आप इस तरह के मामलों में क्यों दखल देते हो? इससे प्रोफेशन का विपरीत असर पड़ता है प्रोफेशन पे। इससे ऐसी भावना जाती है कि जो रेगुलेटरी बॉडीज हैं, वो चीज़ों पे ठीक से विचार नहीं कर रही। मित्रों, मैं तो सिर्फ़ जो वस्तु स्थिति है उससे अवगत करा रहा हूँ। मैं तो चाहता हूँ कि काउंसिल ऑफ़ आर्किटेक्चर के वे लोग जिन्होंने विजन डॉक्यूमेंट तैयार किया है, हमसे इस बारे में चर्चा करें, अपना पक्ष सामने रखें। यूट्यूब और सोशल मीडिया सबके लिए खुला है। जिन प्रश्नों को मैं उठा रहा हूँ, उनके प्रश्नों के उत्तर अगर ये सीनियर आर्किटेक्ट या आईआईए के वरिष्ठ सदस्य या काउंसिल ऑफ़ आर्किटेक्चर के वरिष्ठ सदस्य दे सकें तो मैं समझता हूँ कि फ्यूचर आर्किटेक्ट से बड़ा उपकार होगा। आपकी क्या राय है बताइएगा ज़रूर।